प्यारे बच्चों, इससे पहले मैंने जो वीडियो बनाया था उसमें हम कक्षा चार हिंदी के तीन अध्याय, जिनमें से एक कविता है, उनका रिवीजन पुनरावृत्ति का कार्य हम कर चुके हैं अपनी अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए। आज इस वीडियो में हम जो बचे हुए हमारे पाठ हैं, बचे हुए जो अध्याय हैं और जो कविता है, जो कि हमारे अर्धवार्षिक परीक्षा में आ रहे हैं, उनका रिवीजन हम करेंगे। जिसमें से पहली जो कविता है वो है प्रकृति की सुषमा। इस कविता की जो हमारी जो हमारे अभ्यास हैं उनका हम पुनरावृत्ति आज करेंगे। प्रश्नोत्तर हम डिस्कस कर चुके हैं क्लास में और वो आप लिख भी रहे हैं अपनी कॉपी पे। अब इसमें जो हमारे बचते हैं वो हमारे कुछ बहुविकल्पीय प्रश्न हैं, उसके अलावा सही उत्तर चुनिए वाले प्रश्न हैं या बाकी व्याकरणिक कुछ अभ्यास हैं, उन्हें हम करेंगे। जिसमें से पहला है, किसके चमकने से अंधियारा दूर हो जाता है? सूर्य के। प्रकृति के सुंदर रंग प्रकट होते हैं कहाँ, किससे? फल और फूलों से। और इस कविता के लिए सबसे सही शीर्षक है प्रकृति। मूल्यपरक प्रश्न बहुत ज़रूरी है, वो हमने किया हुआ है कक्षा में। इसके बाद आता है आपका, इन शब्दों के लिए कविता में से ही दूसरा उपयुक्त शब्द खोजो और लिखो, मतलब समानार्थी शब्द। आपने पहले भी पढ़ा है ना, जिनके अर्थ समान होते हैं, इंग्लिश में जिसे सिनोनिम्स बोलते हैं, ठीक है। एक ही अर्थ वाले कई शब्द जो अलग तरीके से बोले और लिखे जाते हैं। जैसे सूर्य को सूरज भी बोलते हैं, अंधकार को अंधियारा भी कहा जाता है, सरिताएं को नदियां भी कहा जाता है, सुमन को फूल भी कहा जाता है, पेड़ को वृक्ष भी कहा जाता है और कुदरत को प्रकृति भी कहा जाता है। अब सही क्रिया लिखकर वाक्य को पूरा करना है, इसका दूसरा प्रश्न है। क्रिया पता है ना आपको, ऐसे शब्द जिनसे किसी काम के होने का या करने का पता चलता है। प्रकृति के सुंदर रंग झलकते हैं, कविता के आधार पर ही पूरा करना है। बगीचे में रंग बिरंगे फूल खिले हैं, तो झलकते हैं, खिले हैं, क्रिया वाले शब्द हैं। पक्षी आकाश में उड़ते हैं, बत्तख पानी में तैरती है। ओके, तो ये शब्द क्या दिखा रहे हैं? क्रिया का होना, किसी काम का होना। अब कविता में आए अनुस्वार और अनुनासिक शब्द चुनकर लिखो। अनुस्वार जिसे कि हम एक छोटा सा डॉट दे करके किसी भी शब्द के ऊपर प्रदर्शित करते हैं, उसे अनुस्वार कहते हैं। छोटी सी बिंदु, अंक की बिंदु भी बोलते हैं ना हम लोग कई बार इसे। और फिर है अनुनासिक, जिसे हम चंद्रबिंदु भी बोलते हैं, ठीक है, जो शब्दों में लगता है। जैसे कि अनुस्वार वाले शब्द हैं रंग, चंदा, सुंदर, बिरंगे, बिंदी, ठीक है। ऐसे ही अनुनासिक शब्द क्या हैं, जैसे ऊंचे, अंधियारा, नदियाँ, गूंज, सरिताएं, ये आपके अनुनासिक शब्द हैं। इसके बाद हमारा आता है कविता के अनुसार ओके, एक और है थर्ड क्वेश्चन इसमें, कौन से रंग को मिलाने से क्या बनता है? किन किन दो रंगों को मिलाने से कौन सा रंग बनता है? जैसे कि लाल और पीला जब रंग मिलाया जाता है तो वो नया रंग क्या बना रहा है? नारंगी। पीला और नीला मिलाया जाए तो बनता है हरा, लाल और नीला मिलाया जाए तो बनता है बैंगनी। अब आता है आपका कविता के अनुसार सही उत्तर चुनकर सही का निशान लगाइए। किसके आने से नभ प्यारा और सुंदर हो जाता है? चंद्रमा के आने से, ठीक है। फिर है, विधि ने अपनी लीला कैसे रंगों से रंगी है? इंद्रधनुषी रंगों से। धरती किसके कलरव से गूंज उठी है? पक्षियों के। कलरव मतलब आवाज, चहचहाना, ठीक है, पक्षियों। इसके बाद आपका आता है, प्रत्येक पंक्ति में जो शब्द समानार्थक नहीं है उस पर गोला लगाओ। इसका मतलब क्या है? हर पंक्ति में ऐसे शब्द दिए हैं जिनके अर्थ समान हैं। जैसे फर्स्ट पहली पंक्ति में जो शब्द दिए हैं उन सभी के अर्थ समान होंगे। अब आपको करना क्या है, आपको ऐसे शब्द को निकालना है जिसका अर्थ बाकी शब्दों से भिन्न हो, मतलब अलग हो। जैसे पुष्प, सुमन, कुसुम, ये ऐसे शब्द हैं जिन सभी का अर्थ है फूल, लेकिन फल अलग है, ठीक है, तो इसीलिए फल को सर्कल किया गया है। फिर है सुंदर, मंजुल और मनोरम, सबका मतलब है मन को भाने वाला। और जो आखिरी शब्द है विविध, मतलब अनेक, तो ये अर्थ में अलग है, इसीलिए इसे सर्कल किया गया। फिर है सुगंध, सुषमा, सौरभ और महक। इसमें सुगंध, सौरभ और महक एक जैसे हैं, सुषमा अलग है जिसका मतलब है सुंदरता। फिर है लीला, क्रीड़ा, माया और विधि। इसमें विधि मतलब किसी काम को करने का तरीका, ये अलग अर्थ प्रदर्शित कर रहा है, इसीलिए इसे सर्कल किया गया है। इसके बाद आपका आता है अध्याय पाँच, हमारा तिरंगा झंडा। हमारा तिरंगा झंडा, हाँ बच्चों एक और चीज़ जो बहुत ज़रूरी है, बहुत इम्पोर्टेंट है, शब्द अर्थ। शब्द अर्थ भी आपको हर अध्याय से मैंने रिवीजन में करवाए हैं। उन शब्दों को ध्यान से देखिएगा, उनके अर्थ को समझिएगा और उसके बाद उसे बार-बार लिखकर उसका अभ्यास करें। अब इसमें, इस पाठ में भी हमने प्रश्नोत्तर कर लिए हैं। इसके बाद हमारा आता है दिए गए शब्दों में सही शब्द चुनकर वाक्य पूरे करो। पहला है केसरिया रंग का अर्थ है बहादुरी, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए किसके, किस रंग का अर्थ बहादुरी है तो केसरिया। ऐसे ही सफ़ेद रंग हमारी पवित्रता को दर्शाता है। यहाँ पर तिरंगे के तीन रंगों के बारे में बताया है। केसरिया बहादुरी का प्रतीक है, सफ़ेद रंग पवित्रता का प्रतीक है और प्रतिवर्ष प्रधानमंत्री लाल किले की प्राचीर में झंडा कब फहराते हैं? पंद्रह अगस्त को। और हरा रंग किसका प्रतीक है? हरियाली और खुशहाली का। तिरंगे के बीच में क्या बना है? अशोक चक्र बना है। ये आपको याद करना है। इसके बाद आपका आता है सही उत्तर चुनकर सही का निशान लगाओ। झंडा फहराते समय हम उसका सम्मान कैसे करते हैं? कई बच्चे लिखते हैं गा कर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको सीधे खड़े होकर के, सावधान की मुद्रा में सीधे खड़े होकर के हम झंडे का सम्मान करते हैं। झंडे के किस रंग में पंचवर्षीय योजनाओं की सफलता मिलती है? झंडे के हरे रंग में पंचवर्षीय योजनाओं की सफलता का जो संदेश है वो मिलता है। इसके बाद आता है आपका पाठ से चुनकर निम्नलिखित वाक्यांशों के लिए एक एक शब्द समानार्थी शब्द लिखो। वाक्यांशों के लिए एक एक समानार्थी शब्द मतलब वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन जो आप इंग्लिश में पढ़ते हो, एक सेंटेंस के लिए एक वर्ड, ओके। जैसे कि केसर के रंग का केसरिया, पाँच सालों का पंचवर्षीय, तीन रंगों का तिरंगा, आज़ादी मतलब स्वतंत्रता, शपथ मतलब प्रतिज्ञा, सूचक मतलब प्रतीक। अब आता है कुछ विशेषण और भाववाचक संज्ञाएं दी हैं, उन्हें अलग-अलग करके छांटकर विशेषण और भाववाचक संज्ञा के वर्ग में आपको लिखना है। जैसे विशेषण मतलब क्या होते हैं? एडजेक्टिव्स, जो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताते हैं। संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहा जाता है। जैसे आपका हुआ यहाँ पर बहादुरी, आज़ादी, खुशहाली, सफ़ेद, स्वतंत्र और पवित्र, ये आपके हैं विशेषण शब्द। फिर आपके आते हैं यहाँ पर, इसके बाद आपका आता है भाववाचक संज्ञा। भाववाचक में देखो जो भाव होते हैं जिन्हें आप महसूस करते हो, जैसे कि बहादुरी, आज़ादी, खुशहाली, सफ़ेदी, स्वतंत्रता और पवित्रता, ये भाव हैं। इसके बाद आपका आता है कोष्टक में दिए गए विशेषण शब्दों से भाववाचक संज्ञा बनाकर रिक्त स्थान भरो। अब यहाँ पर विशेषण शब्दों को आपको परिवर्तित करके भाववाचक संज्ञा में लिखना है। जैसे ऊपर वाला प्रश्न भी बिल्कुल ऐसा ही था। देखिए जैसे विशेषण शब्द है बहादुरी, बहादुर, अगर बहादुर का आपको बोला जाए कि इसकी भाववाचक संज्ञा बनाइए तो आप क्या लिखेंगे? बहादुरी। अब देखिए सभी जीव जंतुओं पर डैश करो और ब्रैकेट में क्या दिया है? दयालु। अब आपको यहाँ क्या करना है? भाववाचक संज्ञा बनाना है, तो दयालु का क्या हो जाएगा? दया। फिर महात्मा गांधी ने हमें अहिंसक मतलब अहिंसा का पाठ पढ़ाया, भाववाचक संज्ञा अहिंसक का अहिंसा। ऐसे ही प्यारा की भाववाचक संज्ञा प्यार, सब में प्यार बांटो। राष्ट्रगान गाते समय चारों ओर शांत का भाववाचक संज्ञा शांति। डैश से ही हर व्यक्ति सफल होता है, परिश्रमी की भाववाचक संज्ञा परिश्रम, ठीक है। इसके बाद आपका आता है जो नेक्स्ट आपका आ रहा है, स्वर रहित र और स्वर रहित र शब्द। अब स्वर सहित मत, जहाँ पर स्वर सहित है वहाँ पर व्यंजन के नीचे हलंत नहीं लगा है देखिए, लेकिन जहाँ पर स्वर रहित है, जहाँ स्वर नहीं है वहाँ पर हलंत लगा है। ऐसे शब्दों को यहाँ पर क्रम से लिखना है। जैसे स्वर रहित जिसमें स्वर ना हो, ठीक है, बिना हलंत वाला र, जैसे प्रण, क्रम, ऐसे ही स्वर सहित, स्वर रहित, ठीक है, पहला है स्वर सहित मतलब बिना हलंत के, ऐसा व्यंजन जिसमें स्वर है, इस र में जहाँ व्यंजन में आपको हलंत नहीं दिख रहा है इसका मतलब है इसमें स्वर है, जैसे कि प्रण, क्रम। अब स्वर रहित जिसमें कि स्वर ना हो, हलंत के साथ जो र लिखा है, जैसे पर्व और गर्व, मात्रा भी दी हुई है, इसके आधार पर आपको इसे अलग-अलग करना है। इसके बाद आपका आता है जो दूसरा प्रश्न आपका आता है, नीचे जो विलोम शब्द दिए हुए हैं, इन विलोम शब्दों इन शब्दों से इनके विलोम बनाने हैं, अपोजिट्स बनाने हैं, एंटोनियम्स बनाने हैं, ठीक है, उल्टे अर्थ वाले शब्द बनाने हैं, जैसे ऊंचा का नीचा, एकता का अनेकता, आज़ादी का गुलाम, आज़ाद सॉरी आज़ादी का तो गुलामी होगा, आज़ाद का गुलाम, मित्र का शत्रु, वीर का कायर, सम्मान का अपमान, जीवन का मृत्यु और धूप का छाया। अब इसके बाद आता है प्रत्येक पंक्ति में जो शब्द समूह से अलग हैं उस पर आपको क्या करना है, गोला लगाना है। जैसे केसरिया, सफ़ेद, हरा, ये सब रंगों के नाम हैं। अब इसमें रंगों का नाम क्या नहीं है, बढ़ना, बढ़ना एक क्रिया है, तो इसमें आपने सर्कल कर दिया। फिर है हम, मेरा, तुम, सब सर्वनाम है। देखना क्या है, क्रिया है, तो यहाँ पर आपने देखना को सर्कल किया। झंडा, देश, वीरता, तिरंगा। अब यहाँ पर क्या है, बाकी सारे शब्द क्या हैं यहाँ पर, देखिए झंडा, देश, वीरता संज्ञा शब्द है ना, ठीक है, और तिरंगा भी संज्ञा शब्द है, ठीक है, देश भी संज्ञा शब्द है, ऐसे ही झंडा भी संज्ञा शब्द है, लेकिन वीरता क्या है, विशेषण है, ठीक है, तो विशेषण शब्द है यहाँ पर वीरता। इसके अलावा चढ़ना, फहराना, झुलाना, सफल, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, चढ़ाना, फहराना, झुलाना, ये आपके क्या है यहाँ पर क्रिया शब्द हैं, और जो क्रिया शब्द नहीं है वो क्या है, सफल, ठीक है। तो इसमें आप कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करेंगे। यहाँ पर झंडा, देश और तिरंगा, बेटा ये इसमें थोड़ा सा गलत हुआ है, तिरंगे की जगह आप यहाँ पर सर्कल करेंगे वीरता को, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर तिरंगा, देश और झंडा ये संज्ञा शब्द हैं और वीरता क्या है, विशेषण शब्द है, ठीक है। इसके बाद आपका आता है अगला, एवरेस्ट के साथ मेरी भेंट। प्रश्नोत्तर हम कर चुके हैं।
इसमें आपका आ रहा है सही उत्तर चुनकर सही का निशान लगाओ। पहला तो बर्फ़ काटने के लिए बचेंद्री ने किसका इस्तेमाल किया था? आप सबको पता है फावड़े का। बचेंद्री के दल नेता कौन थे? अंगदोरजी। ठीक है, इसके बाद आपका आता है शब्दकोश के अनुसार शब्दों को क्रम में लिखिए। शब्दकोश आपको पता है ना, स्वर से स्टार्ट होता है, व्यंजन पर ख़त्म होता है, उसके अनुसार आपको शब्दों को अरेंज करना है। जो स्वर पहले आता है या व्यंजन पहले आता है उसे पहले लिखना है, और जो बाद में आता है ऐसे शब्द को बाद में लिखना है। जैसे पहले आया अपेक्षा, फिर आरोहण, इस्तेमाल, उन्होंने और ऊंचाई, ऐसे ही बाकी फिर। फिर नीचे बाईं ओर लिखे संयुक्त व्यंजनों के दो दो शब्द लिखे। संयुक्त व्यंजन दो, जो दो व्यंजनों के योग से बने हैं, जैसे स, दो व्यंजन है ना इसमें, श, ट, ठीक है। अब इसमें पहला आएगा आश्वस्त, आश्वस्त, फिर स्तर और बिस्तर। ऐसे ही श का आया निश्चित, निश्चित, निश्चय, आश्चर्य, फिर चट्टान, पट्टी, लट्टू, ऐसे ही बाकी शब्द संयुक्त व्यंजनों के लिए। इसके बाद अनुसार लगाना है आपको। अनुसार मतलब बिंदु, अंक की मात्रा। अंग, संग अलग तरीके से लिखा है, आपको उसको अनुस्वार लगा करके दोबारा लिखना है। घंटा, झंडा, कैंप और चुंबन। ऐसे ही फिर आता है छोटी की और बड़ी की चुनते हुए रेखा द्वारा मिलान करना है। छोटी की जब कोई व्यक्ति किसी बात को बोलता है, ठीक है, और बड़ी की जब आप कुछ कहना चाह रहे हैं, ठीक है, जैसे बचेंद्री ने कहा, बचेंद्री ने खुद ने कहा है कि मैं तैयार हूँ, छोटी की। सबने बधाई दी की, उन्होंने बधाई दी, उन्होंने बोला तो छोटी की। शिखर के ऊपर हवा की गति बढ़ गई थी, मतलब हवा वहाँ पर तेज बढ़ रही थी, यहाँ पर किसी ने कुछ नहीं कहा है। जमी हुई बर्फ़ की चट्टानें सख्त थी, यहाँ पर बड़ी ई की मात्रा, जहाँ पर कोई चीज़ बोली जा रही है वहाँ पर छोटी ई की मात्रा। कोई व्यक्ति किस, किसी चीज़ को बोल रहा है या व्यक्ति विशेष ग्रुप किसी चीज़ को बोल रहा है, वहाँ पर छोटी ई की मात्रा। अब यहाँ पर वाक्य पूरा करना है। ऐसे शब्द जिनसे किसी काम के होने या किए जाने का बोध हो उसे क्या बोलेंगे? क्रिया बोलेंगे। अब इन वाक्यों में क्रिया शब्दों को रेखांकित करना है जिससे किसी काम के होने का पता चल रहा है। पहला है दलों के दो समूह बना दिए, तो बना दिए यहाँ पर क्रिया है। तेज हवा चल रही थी, मैं चल रही थी क्रिया है। हमने पीछे मुड़कर पूछा, पूछा एक क्रिया है, काम के होने का पता चल रहा है। हमने रस्सी के बीच बिना चढ़ाई की, चढ़ाई करना एक काम है, तो इसे अंडरलाइन किया गया है। इसके बाद हमारा आता है अगला अध्याय चींटी और कबूतर। चींटी और कबूतर। चींटी और कबूतर यहाँ पर ये एक कविता है मूल रूप से और इस कविता के प्रश्नोत्तर हम कर चुके हैं। अब जो सही उत्तर चुनना है आपको वहाँ से शुरू करेंगे। चींटी पानी पीने के लिए कहाँ आई थी? झरने पर। कबूतर पर निशाना किसने साधा था? शिकारी ने। मूल्यपरक प्रश्न भी आपको प्रिपेयर करना है। इसके बाद आता है आपको पर्यायवाची शब्द लिखने हैं, सिनोनियम्स, समान अर्थ वाले शब्द, ठीक है। जैसे कि झरना को जलप्रपात भी बोलते हैं, निर्झर भी बोला जाता है, पेड़ को वृक्ष भी बोला जाता है, तरु भी बोला जाता है, पत्ता को पत्र और पर्ण कहा जाता है, सदा को हमेशा और सदैव बोला जाता है, शाम को सायं और साँझ बोला जाता है, पानी को जल एवं नीर भी बोला जाता है। दिए गए शब्द युग्मों को सही स्थान पर लिखो। विपरीत अर्थ वाले शब्द जैसे रात और दिन, धीर अधीर, आगे और पीछे, अच्छा और बुरा, दोनों शब्द अलग अलग अर्थ को प्रदर्शित कर रहे हैं। अब समान अर्थ वाले, मिलते जुलते अर्थ वाले शब्द देखिए। आस पास, दोनों का मतलब एक ही है, घास पात, चमक दमक और भाग दौड़। क्रिया विशेषण आपको चुनना है जो कि क्रिया की विशेषता बताता है कि क्रिया कैसे हो रही है, जैसे ठंड बहुत ज़्यादा पड़ रही है, ठीक है, इस तरीके से। चींटी धीरे धीरे झरने पर आई, कैसे आई वो झरने पर? धीरे धीरे, धीरे धीरे क्या है? क्रिया विशेषण। कबूतर ने चींटी के पास पत्ता तेजी से फेंका। कबूतर ने चींटी के पास पत्ता कैसे फेंका? तेजी से, तो तेजी से क्रिया विशेषण। एक शिकारी उसी जगह पर आया, किस जगह पर आया? उसी जगह पर, तो ये हो गया क्रिया विशेषण, जो क्रिया की भी विशेषता बताए। कबूतर शाम को चींटी से मिलने आया। कबूतर कब चींटी से मिलने आया? शाम को, तो ये क्रिया विशेषण है। इसके बाद हमारा आता है पर्यायवाची शब्दों के जोड़े बनाकर लिखो, जैसे दिवस, दिन, पत्ता को और क्या कहेंगे? पत्र, जिंदा को कहेंगे जीवित, काम को कार्य या कर्म, पानी को जल, शुक्रिया को धन्यवाद, पाँव को पैर, शाम को सायं। समान तुक वाले शब्द लिखिए। अब जिनका जब आप बोलते हैं तो एक तरीके की जो लास्ट में जो आवाज़ है वो एक जैसी निकलती है, जैसे राइमिंग वर्ड्स आप इंग्लिश में बोलते हो, जैसे बचाओ उठाओ, पुकार बारंबार, धन्यवाद याद, परेशान ज्ञान, घबराई आई, बुलाया आया। राइमिंग वर्ड्स पढ़े होंगे आपने, इसी तरीके से हिंदी में समान तुक वाले शब्द होते हैं। इसके बाद विशेषण विशेष्य संज्ञा वाले शब्द छांट कर लिखने हैं, जैसे विशेषण प्यासी, करुण, नुकीली, एक, कुछ, ठीक है। अब जब आप इसके विशेष्य लिखेंगे साथ में, जिसकी विशेषता बताई जा रही है, विशेष विशेषता क्या है? प्यासी, और किसकी बताई जा रही है? चींटी की, तो प्यासी चींटी। करुण पुकार, पुकार कैसी है? करुण। नुकीली चोंच, एक शिकारी, कुछ दिन।
इसके बाद हमारा जो अंतिम अध्याय जो आपका, आपकी अर्धवार्षिक परीक्षा में आ रहा है वो है कबड्डी। प्रश्नोत्तर हम कर चुके हैं। सही उत्तर पर सही का निशान लगाइए। दादाजी बचपन में कौन सा खेल खेलते थे? कबड्डी। भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? हॉकी। कोई कबड्डी टीम अपने खिलाड़ी कितनी बार बदल सकती है? पाँच बार। कितने वजन से अधिक वाला व्यक्ति कबड्डी नहीं खेल सकता? पिचासी किलोग्राम से अधिक वाला व्यक्ति, मतलब 85 किलोग्राम से ज़्यादा वाला व्यक्ति कबड्डी नहीं खेल सकता। बहुवचन बनाने वन एंड मैनी, एक अनेक। टीम टीमें, बच्चा बच्चे, दवाई दवाइयाँ, सांस साँसें, शुभकामना शुभकामनाएँ, वह वे, वे प्रतियोगिता, जैसे एक प्रतियोगिता हुई तो प्रतियोगिता, बहुत सारी हुई तो प्रतियोगिताएँ, मैं हम। फिर आता है विलोम शब्द लिखने उल्टे अर्थ वाले, गांव शहर, सावधान असावधान, आसान मुश्किल, लाभप्रद हानिप्रद, पुराना नया, शुभ अशुभ, सहमत असहमत, जीत और हार। इसके बाद ब्रैकेट से, कोष्टक से आपको आ, समान अर्थ वाले शब्द लिखने हैं और खाली स्थान भरना है। जैसे जिस टीम के ज़्यादा अंक बनते हैं वो विजयी होता है। खिलाड़ी को निरंतर कबड्डी कबड्डी बोलते रहना होता है। आप मुझे भारतीय टीम के बारे में बताएं। सड़क पार करते समय हमें सावधान रहना चाहिए। परिश्रम करने से सफलता मिलती है। इसके बाद देखिए समूहवाची शब्द लिखना है। कुछ शब्द दिए होंगे, ठीक है, पार्ट ऑफ अ सेंटेंस दिया होगा, उसके आधार पर आपको समूहवाचक शब्द लिखना है जो एक समूहवाचक को दर्शाता है। जैसे गुच्छा, अगर मैंने बोला अंगूर का गुच्छा, मतलब बहुत सारे अंगूर होंगे ना उसमें, तो बहुत सारे अंगूरों के लिए जो समूहवाची शब्द यूज़ किया वो गुच्छा, ठीक है। जैसे नोटों की गड्डी, बहुत सारे नोट एक साथ रखे जाएं तो गड्डी, अंगूरों का गुच्छा, घुड़सवारों का दल, लकड़ियों का गट्ठर, कलाकारों की मंडली, किताबों का बंडल, लोगों की भीड़, मधुमक्खियों का झुंड, फूलों का गुच्छा और पर्वतों की श्रृंखला। समूहवाची शब्द ऐसे शब्द जो किसी समूह के बारे में बता रहे हैं, ग्रुप के बारे में बता रहे हैं। अब सही विशेषण शब्द भरकर वाक्य पूरे करने हैं आपको। जैसे हॉकी हमारा कैसा खेल है? राष्ट्रीय खेल है। अंशुल मेरी टीम का अच्छा खिलाड़ी है, विशेषण भरना है। घायल खिलाड़ी को डॉक्टर के पास ले गए हैं। मैदान में बड़ा गड्ढा दिखाई दिया। कबड्डी का मैदान दो पालों में बटा रहता है।
इसके बाद आपका आता है, नीचे लिखे वाक्य हैं, इनको, इनमें आपको रेखांकित करना है किसे, क्रिया शब्दों को और उनका काल बताना है। पहले तो जो काम हो रहा है उसे अंडरलाइन करना है, फिर उसके बाद काल भी बताना है कि ये वर्तमान काल है, भूतकाल है या भविष्यत काल। तो कल बहुत वर्षा हुई थी, हो गई है, हुई थी इसका आपका क्या है, यहाँ पर क्रिया है। हुई थी मतलब बारिश हो चुकी है, तो ये हो गया आपका भूतकाल का, ठीक है। फिर है मैं कबड्डी कबड्डी बोलकर मैं जीत लूँगा, मतलब अभी जीता नहीं है, जीतेगा आगे, तो ये हो गया आपका भविष्यत काल, जीत लूँगा क्रिया, भविष्यत काल यहाँ पर काल। फिर हमारे विद्यालय में खिलाड़ियों का चुनाव होगा, चुनाव होना है, सॉरी चुनाव होना है मतलब अभी हुआ नहीं है, तो ये हो गया आपका भविष्यत काल। ओके सॉरी, इससे ऊपर मैं कबड्डी कबड्डी बोलकर मैच जीत लूँगा, मतलब अभी जीता नहीं है, जीतने वाला है, तो ये भी आपका भविष्यत काल है। फिर जब मैं तुम्हारी उम्र का था तब यह खेल खूब खेलता था, मतलब पहले वो खेल चुके हैं, तो भूतकाल हुआ। पूर्णिमा का चांद निकल रहा है, मतलब अभी निकल रहा है, तो वर्तमान काल हुआ। अब मैं या मैं लिखकर वाक्य पूरे करें। मैं मतलब जब किसी सेंटेंस को जोड़ने के लिए आप मैं बेस बता रहे हैं, ठीक है, और मैं मतलब आप सर्वनाम का प्रयोग कर रहे हैं। जैसे आप इस खेल के बारे में जानते हैं, मैं एक ही मात्रा वाला। जब मैं तुम्हारी उम्र का था, मैं मतलब सर्वनाम, मैं कबड्डी के बारे में कुछ नहीं जानता, सर्वनाम। अभी भी गांव में यह खिला खेल खेले जाते हैं, मतलब गांव में बताया जा रहा है, सर्वनाम का प्रयोग नहीं है, प्रेपोजिशन है, ठीक है। दोनों टीमों में साथ साथ खिलाड़ी होते हैं, यहाँ पर भी आपका सर्वनाम का प्रयोग नहीं किया जा रहा है, इसीलिए म में एक ही मात्रा लगाई गई है। तो बेटा यहाँ पर हमारा हिंदी रिवीजन गुंजन पुस्तक से कंप्लीट होता है, पूरा होता है। इसके बाद भी अगर आपको समझने में कहीं भी कोई परेशानी हुई हो, कोई दिक्कत आई हो, तो आप ज़रूर मुझे मैसेज करके पूछ सकते हैं, या कक्षा में परीक्षा शुरू होने के अभी हमारे पास दो दिन और बचे हैं, इन दो दिन के कक्षाओं में आप कभी भी मुझसे कुछ भी आकर पूछ सकते हैं। धन्यवाद, आपको शायद समझ में आया होगा। आगे आपकी हेल्प के लिए मैं तैयार हूँ, जब भी आप किसी भी तरीके की मदद मांगेंगे मैं आपकी मदद करूँगी। आप सभी को आपकी परीक्षा के लिए शुभकामनाएं और भगवान से प्रार्थना है कि आप सभी अच्छा करें और जैसा आप चाहते हैं उस तरीके के अंक आप सभी प्राप्त करें। धन्यवाद।